परब्रम्ह परमात्माही सगुन साकार स्वरूपमान होकर सन्मुक समुपस्चित हुआ है पहंचान गए एक द्रश्टी में ऐसा आनंद उमड़ा हिर्दे में कि ध्याता ध्यान धेय तीनों एक हो गए और त्रप्टी लग देगे बाबा की अखंड समाधी लग दे आनंद में खुली आँखों से समाधिस्त होगा हम आता है हाँ जोड़के सामने बैठी है मन में सोच रही है महराजी बड़े ध्यान से छोड़ा को कचु भविस्ट पढ़ रहे होंगे अधबा कचु माथे की रेखा देख रहे होंगे अच्छी तरह द्रेख लें देओ मैया बैठी रही पर जब बैठे बैठे एक घंटा बीत गयो बाबा कचु नाए बोले तो मैया दीरे से बोली महराज मोई घर के और भी काम निप्टा आने हैं अब तो आपने नाम सोच लिए ओ ऌधा कर कर के बताओ कहा नाम बिचार कियो है अभ्य होए तो बिचार करें बाबा तो समाधी में बैठे लोकने पर भी कचुना बोले तो मैया रोहनी की तरफ देख के साल में बोली बेहना देख तो सह्या बाबा जी ये का है गयो ना बोले, ना चाले, ना हिले, ना डुले, ना मटके, ना सटके, पलक भी न जपके रोहिणी जी दीरे से कान में बोली बेहना मोई तो मालूम चले या बाबा की सांसुना चले अम मैया घबडाई ये भगवान तो है महराज जी, ये मेरो ही घर मिलो कलंक लगाए बेको ये बैटे ठाड़े अचानक इने कौन सी बीमारी है गई मैया तो डर गई बिचारी, हाथ पकड़के हिलाएने लगी अरे महराज जी, जब जोड़ से मैया चिल लाई तो बाबा की समाधी खुल गए, सावधान हो गए, समल गए हाज जोड़के बोले, हाँ हाँ, जसोदा, मैंने तेरे छोड़ा को नाम सोच ली मैया बोली धन्य प्रभू, ऐसे नाम सोच ओ जाए महराज मैं तो कची हो रही सोच में लग गई, अब जल्दी करपा करो, आपने कहा नाम बिचार कियो है अब आबा मन ही मन बिचार कर भी लगे के आये तो थे नाम देवे कूं प्रया प्यारी जहांकी को देखके हम तो अपनों ही नाम भूल गए कि मैं तो अपना ही नाम भूल गया समखल करके दोनों बालकों को पुना निहारने लगे, मन में विचारने लगे, कहीं हमारी परिक्षा तो नहीं है रही यह अदला बदली कैसी दीख रही है तो तुरंद मैया जो सुधा की और अंगुल्या निर्देश करते भई बोले सुनो मैया बोलो महराज बोले आया मुही रोहेनी पुत्रो रामायन सुहरदो गुणै आख्यास्य ते राम इती बला दिख्यात बलम विदो मैया तेरी गोदी में यो चोरा है यह निशित रूप से रोहनी को बेटा है अयम ही रोहनी पुत्रा है इतना सुनते ही मैया मुस्कुरा के रोहनी की तरफ देखन लगी बहना यह तो पको जोद सी निकलो भाई एक निगाह में पट पहचान गयो मैया हस में लगी हाँ माराजी आप फिलकुर ठीक है रहे हो हम दोनों बहने अपने छोरन में नेक भी कोई अंदर ना माने मेरो होई के याको होई एक ही माया है माराज आप तो यह बताओ याको नाम का विचार कियो है बाबा बोले यह छोरा बड़े हो के बहुत बल्वान निक्से हो इसलिए याको नाम हैगो पलराम पला धिक्यात बलम बिदु बहुत अच्छी बात है माराज आया छोटे वाले को नाम और विचार लेओ बाबा बोले मैया या छोटे वाले के नाम की मत्पत पूछे एक हाद नाम होई तो गिनाई दूँ बहुनी संतिना मानी रूपानी चसुतश्यते गुण करमान रूपानी तान्य हम बेदनो जना इनके नाम अनेक अनुपा जाके तो हजारन नाम होई गोपाल सहस्त्र नाम विष्णु सहस्त्र नाम जब यह के नाम मैया बोली महराज मोई हजारन की आवशक्ता ना है आप तो बढ़िया सो चोखो सो एक नाम बटाएगे बाबा बोले मैया तो या समय हम या को नाम रग रहे हैं श्री कृष्णा को कहा मतलब होए ले कृष्ण को मतलब होए करसयती ती कृष्णा है करसती यह सबन कु अपनी तरप आकर्षित करले जबर दस्ती इसले कृष्णा नाम जादा प्रशिद्व होए को कृष्ण का अर्थ सच्चिदानंद भी होता है कैसे कृष्ण भूबाच का सब्द अनस्य निर्वरति वाच कह तयो रख्यम परभ्रह्म कृष्ण रिद्य विधियते कृष्ण सब्द है न वो भूबाच के भूसताया और अनस्य जो अनकार है यह आनंद भाच के है इसलिए कृष्ण सब्द का अर्थ होता है सच्चिदानंद रूपाया मैया बोली बहुत अच्छी बात है महाराज बड़े सुन्दर सुन्दर नाम आपने विचार किये यह और बताया दियो मेरो छोड़ा बड़े हो के करेगो कहा नोकरी करेगो कि ब्यापार करेगो कि ऐसी गईयां चराम तो भिरेगो बाबा बोले मैया चोरा की ग्रहदसा बोल रही है कि यह नंबर एक और चोर बनेगो मैया बोली यह भगवान है गयो मेला यह आपने कैसी भविच्छवानी कर दी महाराजी आपकी करपाते मेरे घर में नो लाक गईयां हैं दू तही के बंडार भरे पड़े हैं और मेरे लाला कुम आप चोर कह रहे हो बाबा बोले मैं कचुना कह रहा हूँ जो कह रहा हूँ या की ग्रहदसा कह रही है मैया साधारन चोरना बनेगो चोरन को सरदार बनेगो यह भगवान काई की चोरी करेगो यह और बताए दो बोले महिया ये भी बतावो बड़ो मुस्किल है एक दो चीज थोड़ी चुराव है प्रजे बसंतम नबनीत चवरम गोपांगनानां चदुपूल चवरम अनेक जनमार जितपाप चवरम चौराग्रगण्यम पुरुसं नमार चौर नहीं चौराग्रगण्यम चौरन को सरदार हो इसलिए या को नाम पड़ेगो हरी हरती गोपी नाम चित्तम वित्तम नबनीतम ती हरी हरती प्रणत जनानाम पापम इति हरी जो प्रणत जिनों के समस्त पाप हर ले अपनी चित बन से गोपियन के चित को चुराए ले ऐसो ये नमामी चित चोर कम ऐसो चोरन को ये सरदार बनेगो मैया बोली ठीक है महराज जैसो बनेगो सो मैं देख लूँगी अब तो आप आसीर बात देओ मोज जादां भविच श्मानी अब नाई सुनी तो प्रणाम करके मैया तो लाला खुले के भीतर गई एक आंत में बोली बहन कचु है जाए महराजी बिद्वान तो बहुत है भाई पट पहंचान गए कौन को लाला कौन सो है पर नाम कचु तेड़े मेड़े धर दिये बहन करशन के अबे में मीरी तो जीवी चकर खाआ जाएगी तो मैंने तो दो नाम सोच लिए महराज ने नाम रख दिये कौनुआ और बलुआ सीदो सीदो नाम बोले में आ रा चोरा को चाहे जितनों बढ़िया नाम धरले उपर मैया लाड़ प्यार को नाम कचु अपने डंग से जरूर रखे तो मैया कृष्ण की जगे पर कनुआ, कनहिया, कानहा ये मैया की प्राइवेट गर के नाम अब दीरे दीरे दोनों कनुआ बलुआ गुटनों के वल नंद प्रांगण में बेहरन करना प्रारम कर दिये काले न ब्रजताल पेन गुकुले राम के सवब जानो भ्याम सहपाणे भ्याम रिंग माडव विजगतो दोनों कनुआ बलुआ गुटनों के वल चल रहे हैं कभी-कभी मैया की अंगली पकड़के पईया पईया चलने का प्रियास करते हैं मैया ने चरणन में छोटे-छोटे नूपर बांद राखे हैं जब भ्या दोनों चलते हैं तो उनके नूपरों की जनकार से नंदप प्रंगन गुझने लगता है जनकृत होने लगता है कितनी प्यारी जहांकी नंद के आंगन की हो रही है आईए सूर्दास बाबा की आंखों से इस प्यारी जहांकी का हम लोग दरसन करें किसी कभी ने कहा देखन को गनश्याम की मूरत चाहिए सूर की आंधरी आंखें भगवान की जहांकी का दरसन करना है तो सूर्दास बाबा की आंखों से करो जो दुनिया को तो नहीं देखते पर उनकी आंखें वो देखती हैं जो दुनिया वाले नहीं देख सकते स्रीमद बलवा चार महा प्रभू ने जब उन्हें प्रह्म संबंद प्रदान किया और स्रीमद भागवत का रसाम्रत पान करवाया और फिर सिर पर हाथ रख करके पूछा सूर्दास जी अब बताओ आपको क्या दीख रहा है सूर्दास जी बोले महा प्रभू अब तो मुझे नंद का प्रंगण दीख रहा है अच्छा तो बताओ नंद प्रंगण में क्या हो रहा है सूर्दास बाबा जून के गावड रून जून जन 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 पाजत है पे जनिया रून जून जन जन पाव से दर्सन करें जनन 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 बाजत है मैं जनिया जनन जनननी जनन बाजत है मात्य सोना चलन सिखावे अंगुली पकड दूदनिया अंगुली पकड दूदनिया अंगुली पकड दूदनिया अगुली पकड दूदनिया पीत जंगुलिया तन पर सोहे पीत जंगुलिया तन पर सोहे वाजत है है जंगुलिया तीन लोग जाके उदर बिराजे तीन लोग जाके उदर बिराजे तीन लोग जाके उदर बिराजे ताहिन चावे क्वाल निया ताहिन चावे क्वाल निया ताहिन चावे क्वाल निया ताहिन चावे क्वाल निया सुर्दास प्रभु तन को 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 निया पाजत है पेजनिया पाजत है पेजनिया बोल राम कृष्ण देव की जै जै स्री राद तो इस प्रकार से दोनों भाईया बड़े सुन्दर लग रहे हैं आंगन में नूपर बांद करके जब पहिया पहिया चलते हैं कभी गायों के सींग से दोनों भाईया लटक जाते हैं कभी बच्णों के दांत गिनने लगे जाते हैं के कौन से बच्णे के मौ में कितने दांत हैं कभी जलती हुई लकडी को गोल गोल घुमाने लगे जाते हैं, तो कभी चंदा मामा के लिए माधब मचल जाते हैं, चंद्र खेलो ना ले हो नी मैया, चंद्र खेलो